गायत्री महाम्माद। अम्भूर भूवाह स्वाहा तच्वितुर्वरेन्यम् भर्गो देवस्यदीमाही दियोयोनाह प्रचोदायाद। श्रीमद भगवद गीता अध्याय छे श्रोक नंबर छे। बंदुहु आत्मा आत्मनह तस्ययन आत्मा एव आत्मनह जितह। अनात्मनह तु शत्रत्वे वरतेत आत्मा एव शत्रुवत। जितने भी ग्यानियों को पढ़ने का मुझे अवसर प्राप्त हुआ। तैयारी से पूर्व पढ़ना ही एक अध्यापक का कारे होता है। इस श्लोक के विशे में लगबग एक से भाव सभी जगा पर पढ़ने को प्राप्त हुए। समभता इसी लिए गहराई में जाकर के एक मर्म को बाहर निकालने का प्रियास भी हुआ। शाब्दिक अर्थ जो अनेको ग्यानियों ने अपने अपने समझ के अनुरूप लिखा है। वो ये है कि जो व्यक्ति अपने आपको जीत चुका है, अपने आप पर विजे प्राप्त कर ली है, मन इंद्रियों पर विजे प्राप्त कर ली है, वही अपना सच्चा मित्र है। और जिनों ने अपने उपर विजय प्राप्त नहीं की है अनात्मनहा वो स्वेहमी अपने साथ शत्रता का व्यवहार बरतते हैं वरतेत मोटर रूप से इसका भाव यही सामने आया यही मेरे मन में प्रश्न उत्पन हुआ क्योंकि आधनिक संदर्ब को देखते हुए तारकिक बुद्धि प्रश्न करती है क्या केवल मन और इंद्रियों पर अंकुष लगाना क्या केवल यह कहना कि मैंने अपने मन को जीत लिया है इंद्रियों को जीत लिया है क्या इतना भरी तात्परिय इस इन तीन चार शब्दों का आत्मा एव आत्मनह जिते जितने अपने आपको जीत लिया है क्या अपने उपर विजय प्राप्ती किवल इंद्रियों पर विजय प्राप्त करने से हो जाएगी बहुत से लोग होंगे जिनके पास अहार सेयम बहुत अच्छा होगा बहुत से लोग होंगे जिनके पास अहार सेयम के साथ साथ विचार सेयम भी बहुत अच्छा होगा बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनके पास अहार सेयम भी है विचार सेयम भी है विहार सेयम भी है तो क्या ये मान लिया जाए कि उन्होंने अपने उपर संपूर्ण विजय प्राप्त कर ली है और वो जीवन के उद्धे शुक्र सफल कर रहे हैं ये प्रश्ण ऐसा था जिसने मेरे भीतर एक चनौती उत्पन की क्योंकि जितने भी ज्यानियों को पढ़ा सब ने अपने भाव अधिकांश्ट है अधिकांश्ट है इंद्रिय विजय पर केंद्रित रखे हैं और मैंने अपने आपको आज के संदर्म में अनुभव करना शुरू किया और ये पाया कि केवल मातर अहार संयम केवल मातर विचार संयम केवल मातर विहार संयम समूची इंद्रियों के संयम से समूचे जीवन को सफल नहीं कहा जा सकता आत्मा एव आत्मनह जिते आत्मा शम्द का विस्तार क्या केबल इंद्रिय जय तक ही सीमित रखा जाएगा ये प्रश्ण मेरे भीतर बहुत गहराई से कौन्दना शुरू हुआ मान लीजे मेरे पास अहार का पूरा सेंग्यम नहीं भी है विचार का पूरा सेंग्यम मेरे भीतर नहीं भी है विहार का पूरा सेंग्यम मेरे भीतर नहीं भी है तो क्या मैं अपने जीवन को पूरी तरह से परास्त मान लूँ अच्छा है अमेशा से ये एक सूत्र रहा है कि जब कभी भी किसी विचार का द्वंद हो तो go back to the basics चाहे वो विशे कोई भी क्यों ना हो कोई strategy planning का हो resource allocation का हो किसी conflict management का हो कुछ हो अगर आपको कहीं समस्या दिख रही है कहीं गुंजल दिख रहे हैं तो आपको उसके मूल पर जाना चाहे go back to the basics basics पर आए क्योंकि आत्मा शब्द की बात आई है जिसमें मुनुश्य के समूचे अस्तित्व की चर्चा है और जिताय अर्थाद विजय की बात है इस पूरे जीवन की सफलता की बात हो रही है तो केवल इंद्रिय जय इंद्रिय विजय होना क्या जीवन का सफल कर देगा जैसे ही ये विचार आना शुरू हुआ I went back to the basics basics क्या है मुनुश्य के जीवन का उदेश्य जिसकी चर्चा सेक्डो वीडियोज में हम लोग कर चुके हैं और मुनुश्य के जीवन का उदेश्य निर्द्वन रूप से हमारे उपनिश्य दोने का है आत्मानो मुक्षार्थ थ्रू थ्रू जगत हिताय चा आत्मानो मुक्षार्थ जगत हिताय चा मेरी आत्मिक प्रगती हो I must evolve पर कैसे कौन सी क्रिया के द्वारा जगत हिताय चा आसपास किस रिष्टी जो आसपास का मेरा परिकर है उनके हित में कुछ करते हुए मेरी आत्मिक प्रगती होने चाहिए जैसे इस बेसिक्स पर गए तो ततकाल समझ में आना शुरू हो गया कि केवल अहार सैयम विहार सैयम विचार सैयम ही परियाप्त नहीं है कोई व्यक्ती अगर किसी अकेले कोने में बैठ करके तीनो सैयम करता है समूची इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर लेता है पर उसके जीवन में जगत हितायचे नहीं है तो क्या हम मानेंगे कि उसका जीवन सफल हुआ उसे बार बार जणम लिना पड़ेगा और इसके उधारन अनेको हमें अतीत में दिखाई देते हैं कि बहुत सारे ब्रामरिशियों ने जिन्नों ने अपने पूरे जीवन में कठोर तब किये मैं यहां नाम को लेख इसलिए नहीं करूँगा क्योंकि बात फिर पुष्टी पर आएगी पुष्टी के साक्ष मेरे पास उपलब्द नहीं है इसलिए सुनी सुनाई बात को लेकर के मैं सामने प्रस्तुत नहीं करूँगा पर हां मैंने अनेको ब्रह्म योगियों के विशे में सुना है कि उन्होंने अपने जीवन में सैंक्णो वर्ष के तब किये जिनका मैं उलेक अपने बीतर इस समय अनुभव कर रहा हूँ उन्होंने साड़े छे सो वर्ष तक तब किया मैं भी यहां नाम नहीं लूँगा और साड़े छे सो वर्ष के तब के उपरांत जब वो जाने लगे तो उन्होंने अपने कुछ छोटे से थोड़े से अनुयाईयों से कहा कि मेरे समूचे जीवन में मैंने सैंक्णों वर्ष तक तप किया है पर मैंने जगत हितायचा नहीं किया जिसके लिए मनुश से एक मूल आशा की जाती है एक स्रश्टा एक रचाईता एक आशा करता है ये कारे में उतने मुक्त रुप से नहीं कर पाया आता है मुझे एक बार अब फिर आना होगा एक ब्रह्म ग्यानी जीवन मुक्त आत्मा ये निर्धारन करती है कि मुझे एक बार फिर से आना होगा क्यों? क्योंकि मेरा जगत हितायचे वाला जो पाठ है वो अभी मेरा रियपियर है और मुझे रियपियर के लिए फिर आना पड़ेगा और वो आएं और उन्होंने लाखों करोडों लोगों के जीवन को सेवा के माद्दिम से प्रभावित किया ये बातें जब अनुभव में आती हैं तो निश्चत रुप से प्रशन उठता है कि क्या केवल आत्मा एव आत्मना जिते इंद्रिय विजय तक ही सीमित कर दिया जाए एक निरदिश जीवन जिसके पास कोई सार्थक उद्दिश नहीं है एक ऐसा जीवन जिसमें स्पष्टता नहीं है क्या उसे विजय मानेंगे और मेरे भीतर की समझ का समर्थन पांचमा श्लोक भी करता है क्योंकि पांचमें श्लोक में विशेश रूप से दो शब्द आये थे एक उद्धार और एक अवसाद जिसे अंग्रेजी में हम डिप्रेशन भी कहते है कि मुनुश्य को अपना उद्धार स्वेम करना चाहिए और किसी भी प्रकार से अवसाद अवसाद करतात परे है उत्साह वहीन नहीं होना चाहिए आशा वहीन नहीं होना चाहिए उर्जा वहीन नहीं होना चाहिए ये अवसाद करतात परे है क्योंकि जब व्यक्ति अवसाद में जाता है अंग्रेजी के शब्द डिप्रेशन में जाता है तो वो उत्साह विहीर होता है आशा विहीर होता है उर्जा विहीर होता है उसकी ख्षमताएं लगबग प्राएं लुफ्थ हो चुकी होती है ऐसी आवस्था में व्यक्ति ना जाए ऐसी आवस्था में केवल इंद्री विजय व्यक्ति ही जा सकता है जिसके पास करके सेवा करते हुए आत्म उद्धार कर सके अगर ऐसा रहा होता तो पांच में श्लोक में अवसाद शब्द को लेने की अवशक्ता नहीं थी वहाँ भी हम इंद्रिय संयम की चर्चा करके आगे चले जाते हैं कीवल मात्र इंद्रिय संयम के आधार पर हम अपने आपको विज़ई नहीं कह सकते अवशक है कि वो सार्थक उदेश की पूर्ती हो जिसके लिए मनुश्य का जनम हुआ है और वो यही है कि हाँ मेरी आत्मिक प्रगती हो जिसमें इंद्रिय जय का बहुत बड़ा रोल है बहुत बड़ा क्षेतर इंद्रिय जय पर आता है कि मनुश्य का इंद्रियों पर संयम हो अंकुष हो पर मात्र अंकुष होने से ही जीवन सफल हो जाएगा that's not complete अच्छी खीर केवल चीनी से ही बन जाएगी केवल चावल से बन जाएगी केवल अच्छे दुद से बन जाएगी यह अवशक नहीं है उसकी पूरी परक्रिया को देखना होगा किस परक्रिया से होकर कि उस खीर को तयार किया गया अगनी के साथ उसके संयोग को किस सरूप में अनुभव कराया गया ये बहुत बड़ा क्षित्र है आप अगनी के संयोग को चावल, दूद और चीनी इन्हें मुक्त छोड़ दें तो क्या आप समझते हैं कि अच्छी खीर बन पाएगे, नहीं बन पाएगे सिनर्जी शब्द का तातपरे यही है, जहां सभी घटक अपना सर्वस्व खोल करके प्रगट कर दे और वो सिनर्जी जीवन के उपलक्ष में तब तक नहीं आएगी जब तक सार्थक उदेश्य के द्वारा मुनश्य अपने आसपास के परिकर का कल्यान करते हुए अपने आपका उद्धार नहीं करता और इसमें जैसा कि हम पहले भी कह चुके हैं, इसमें कोई लेना दिना नहीं, whether it is with प्रॉफिट और without प्रॉफिट विद्ध प्रॉफिट, विद्ध प्रॉफिट तो ये बटवारे हमने कर रखे हैं आत्मरों मुक्षार जगत हितायचे कि द्रिश्टी से विद्ध प्रॉफिट is also the same as without प्रॉफिट क्योंकि मूल मर्म उस करता का है, अगर करता विकरत है तो without प्रॉफिट भी गुना बन जाता है, पाप हो सकता है और करता अगर अच्छा है, श्रेष्ट है, सात्विक है, उच्छे अदर्श का नुपालन करता है तो विद्ध प्रॉफिट के द्वारा भी उसका कल्यान सुनिश्चित है ये एक भाव मेरे मन में बार बार उभरता रहा, क्योंकि एक के बाद दूसरे ग्यानी को क्योंकि श्रीमत भगवद गीता पढ़ाने से पूर्व जैसा मैंने कहा मैं लगबग तीस ग्यानियों को अनुभव करता हूँ, फिर आज के काल के अनुप अपनी अल्प बुद्धी से एक द्रिष्टी विक्सित करता हूँ तो मेरी द्रिष्टी जब तक पूर्ण न्याय के साथ नहीं सैयोग कर पाई, जब तक मुझे ये सुनिश्चित नहीं हुआ है, कि उदेश विहीन जीवन केवल सैयमी होने से जीवन सफल नहीं कहा जा सकता, आत्मा एव आत्मन है जिते नहीं कहा जा सकता इस आत्मा शब्द के अभी प्रायक हो, क्योंकि इस लोग में पांच-छे जगा पर ये आत्मा शब्द आया है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे स्तानों पर ये शब्द आया है, और छे स्तानों पर अलग-अलग भाव, अलग-अलग सुरूप में इसने अपने आप को यहां व्यब्द किया है, इस लोग का मूल मर्म एक ही है, एक ही है, कि मुनश अपने जीवन की सार्थकता, जिता है अर्थाथ जीत लेना, जीत लेना अर्थाथ सार्थकता, यहां कोई हार जीत वो चित और पट करने वाली नहीं है, यहां तो पूर्था को जीत कहा गया ह अरताथ जिस कार्य के लिए, जिस उद्श इक लिनी आये थे वो पूर्ण हुआ आत्मा ए्व आत्मन है जिते यही पर है सारा सार इस उरशलोक का सार यही है क्योंकि बाकी में तो केवल यह कहा गया कि जिसने अपने आप को जीता अपने जीवन के उदेश को जीता वो अपना बंदू है अन्य था वही अपने लिए शतुरता बरत्रा है बाकी सब तो उसके आगे और पीछे के भाग है मूल तत्व यही है मूल सर्व यही है आत्मा एव आत्मरह जिता है ये विचार करते करते मन में भाव और अने शिरू हुए अगर आत्मा एव आत्मरह जिता है केवल इंद्रिय संयम नहीं है जीवन के उदेश की स्पष्टता और उसके लिए चलने वाला जो संघर है परस पर वो है तो फिर कौन से ऐसी क्षमता है जिस पर व्यक्तिकार करते हुए अपने आपको विजई करा सकता है वही फिर एक विचार किसी एक और शेष्ट ग्यानी का इस स्लोक के संदर भी प्रगट हुआ और मुझे उनका उपकार मानना चाहिए कि उनके माध्यम से ये सार मुझे और स्पष्ट हुआ वो द्वंद जो अनेकों को पढ़कर के जन्म ले चुका था किसी एक और यानी के माध्यम से वो स्पष्टता को प्राप्त हुआ उनके अनुरूप मनुष्य के पास तीन ख्षमताएं है और तीन ख्षमताएं कौन सी हैं इच्छा शक्ति ग्यान शक्ति क्रिया शक्ति ये तीन शक्तिया मनुष्य के पास हैं हम लोग इसी श्लोप में आत्मा एव आत्मर हैं जितह की एक सार्थक व्याख्या के लिए जुटे हैं जिसमें हमने आत्मा शब्द के विस्तार को इस जीवन के मकसद के साथ जोड़कर समझने की चेश्टा की है जिसे समझने के लिए हम उपनिशदों तक गए जहां मूल जीवन का मर्व मुनुष्य की जीवन का उदेश्य आत्मान और मुक्षार्द जगत हितायचा और इसके बिना केवल इंद्रिये विजे जीवन की पूर्टा नहीं की जा सकती अब आए हैं कि ऐसा क्या हो जिसे मुनुष्य की जीवन की स्पष्टता बनी रहे वो परस्पर रूप से जीवन में संगर्श यत्मी रहे इंद्रिये सहीं भी हो उसमें भी वो असफल प्रयास करता रहे असफल इसलिए क्योंकि इंद्रियों पर विजे एक दिन में नहीं मिल सकती नहीं मिल सकती कम से कम मुझे तो नहीं मिली I declare it with complete understanding and affirmation मुझे नहीं मिली और मैं यह नहीं कहता किसी को नहीं मिली लाखों को मिली होगी पर जिस किसी को भी मिली होगी मेरा मानना है आसानी से नहीं मिलती You have to go through millions and millions of failures लाखों असफलताओं के बाद इती से मिलती है और ऐसा मिरानुभव है कि इती सी सफलता मिलती है नाखोन के नोक बराबर और वो भी लाखों असफलताओं के पश्चात यका यक मिलने के लिए तो ब्रहम है यथार्त नहीं The reality is You cannot win yourself completely in a splash of second It's impossible क्यों हजारनों जन्मों का संस्कार है भाई पतानी कितने वर्षों की Programming पीतर है मिनुश्य का हाड मास का शडिर दिखता है उसका वो soft पार्ट कहां दिखता है जिस्की तहे हजारनों जन्मों सेंगरों जन्मों की समृतियों से अंकित हैं जिनकी जड़े बड़ी गहरी हैं उन्हें आप यकायक मिटा करके बदलने की चेश्टा चेश्टा हैं तो करनी होंगी उपर सफलता इतनी सहष्टा से नहीं मिलते तो क्या ऐसा है जिसे करते हुए मुनुष्य अपने जीवन के सपष्ट उद्दिश्य में संगर्श रत रहते हैं आगे बड़े ये तीन हैं ये तीनों शक्तियां मुनुष्य के भीतर ही होती हैं इन तीनों शक्तियों के द्वारा ही मुनुष्य जीवन में कुछ भी सार्थक अर्थवा निरर्थक कर पाता है जीवन में निरर्थक भी जो होता है या अनर्थ भी जो होता है वो इने के द्वारा होता है Whether it is something of benefit something which is detrimental or something which goes into no account इन तीनों के माद्यम से ही होता है इच्छा शक्ती, ग्यान शक्ती, क्रिया शक्ती हजारों इच्छाओं में कटा बटा व्यक्ती जब एक किसी विशेश उद्देश पर स्वेम को आहूत करता है चाहे वो विवसाय की द्रिश्टी से हो चाहे वो अपने जीवन की साधना की द्रिश्टी से हो चाहे वो अपनी image जिसे हम कहते हैं अपने व्यक्तत्व को लेकर के कैसी प्रतीती वो दुनिया में देना चाहता है उसको लेकर के हो जब तक आपका भीतर का भीतर का resolve भीतर के द्रड़ता एक स्थान पर सुनिश्चित नहीं है तब तक वो शक्ती विश्वंखलित होती रहेगी स्खलित होती रहेगी इतल स्काटर एक अत्रित नहीं होगी जो भी आपने भीतर resolve ले लिया चाहे वो अपनी प्रतीती के बारे में हो चाहे वो व्यरसाइक के बारे में हो चाहे वो आपके आत्मुतकर्ष के साधना के विश्वंखलिए हो whatever you have resolved चाहते तो हम बहुत कुछ हैं द्रड़ भी हो जाते हैं पर क्या उसके अनरूप हमारी समझ का विकास हुआ है नहीं तो निश्चत रूप से यात्रा यहां से शुरू होगी छटक जाएगी आवश्यक है कि मुनुष्य अपनी इच्छा शक्ती के अनरूप अपने भीतर की समझ या ज्ञान शब्द का तात्पर्य समझ से है the deep understanding that you have not informations alone लोग ज्ञान को केवल information मान लेते हैं informations तो process करता है कौन हमारी समझ हमारी समझ ही तो अनेको प्रकार की सूचनाओं को process करती है समझ विक्रित है तो सूचना कैसी भी क्यों न हो अनर्थ हो जाएगा भीतर की समझ क्या उस अनरूपता में तत्पर है ढलेवी है जो हमारी मून इच्छा है मान लीजे इसे भी आपने आत्म अवलोकन के द्वारा आत्म अवलोकन के द्वारा अंग्रेजी का शाद बहुत सुन्दर है इसका इसल्फ इंट्रोस्पेक्शन continuous continuous unraveling your own self अपनी परतों को परत करके उलटना परट करके देखना ग्यान शक्ती को आपने सुनिश्चित कर लिया कि हाँ मेरी इच्छा शक्ती की अनरूपता में है deflected नहीं है तो क्या मेरी to-do list जो मुझे काम करने है what all I must do weekly planner fortnightly planner monthly planner और annual envisage जो भी कोई मेरा है क्या उसकी अनरूपता में है अथवा नहीं कि मैंने बस ये काम जीवन में करना है ठंडे दिमाग से सोच लिया है और अब मेरे भीतर उसके प्रती गहरी समझ विक्सित हो चुकी है मैं उसके लिए कुछ भी बलिदान देने को तयार हूँ उसके लिए कोई भी कष्ट में लेने को तयार हूँ मैं तप के लिए तथ पर हूँ हां मैं तयार हूँ पर जैसे दिल शुरू होता है my activities are not in line with that करता तुम्हे कुछ और हूँ तो क्या जीवन का उद्धिश पूरा होगा नहीं होगा it has to come in line what I want what I deeply understand should also become a part of activity कि धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता योयुत्सवा माम का पंडवाश्चैव किम कुरुवत संजया पहला श्लोक शीमत भगवत गीता का कि इस धर्म के क्षेत्र में और इस कर्म के क्षेत्र में the to-do list and what all has been done कुरुक्षेत्र क्रिया का क्षेत्र है where we actually accomplish things धर्म का क्षेत्र हमारी to-do list है this all must be done यह होना ही चाहिए धर्म यह हिंदू नहीं है मुस्लिम नहीं है सिक्षाई कुछ नहीं है धर्म अर्थात जो मेरे को निश्चित रुप से करना चाहिए अगनी को काम है कि उसको जलाना है अगनी जिस दिन शीतलता देनी शुरू कर देगी उस दिन अगनी अधर्मी हो जाएगी जिस दिन जल गिला नहीं करेगा जल अधर्मी हो जाएगा वायू सुखाएगी नहीं वायू अधर्मी हो जाएगी आकाश अपने में समाविष्ट नहीं करेगा आकाश अधर्मी हो जाएगा प्रकृती के अधर्म ही है जो अपवादों के रूप में दिखते हैं चाहे उसमें हस्तक्षिप मुनुश्य का क्यों ना हो This has to be prompt, this has to be asked कि क्या मेरी मूल संकल्प अब मेरे भीतर के गहरी समझे मेरी क्रियाओं के माध्यम से जीवन में हो रही है मेरे धर्मक्षेत्र और मेरे कुरूक्षेत्र में जहां दोनों तरफ की फौजें जिटी हुई हैं वो फौजें भी हैं जो चाहती हैं कि हाँ जीवन का सार्थ कुदिश पूरा हो आत्मानों मोक्षार जगत हितायच हो और वो फौजे भी हैं जो इस बात में तत्पर है पुरानी प्रोग्रामिंग के कारण impulsive instinctive conduct behaviorism कहते हैं कि वो हमारे भीतर होने वाली ऐसे नसर की तुरित विवहार जो आकर के हमें डिफलेक्ट कर देते हैं इच्छा कुछ भी कितना संकल्पित क्यों न हो लेकिन आकर के भीतर की समझ संकीन हो जाती है समझ कितने में विस्तरित हो क्रिया शक्ति के लिए उतने बल के साथ हम आरूर हो करके नहीं आते अरूरुक्षो नहीं होते इसी को तो इसी कक्षा को उपासना कहा गया जिसे हमने गलत समझ लिया The most misunderstood laboratory of man-making has been misconstrued, misunderstood, वो उपासन है, उपासन, छोटा आसमली के बैठ का, नीचे बैठ करके अपने आपको अनुभव करना, अपने आपको समझना, what am I, what am I का मतलब सीधा आत्मा तक जाने का नहीं है, आत्मा की पूरी, उसके व्यापक शित्र को देखो तो अपने भीतर चलन वाले सारे जमेले ही तो हैं, what all is ongoing in my mind, is part of आत्मा, आप सीधे नहीं कह सकते कि आज मैं बैठा हूं और आज ही मेरा ब्रह्म के साथ साक्षात कर हो जाएगा, पहले तो आपको जमेलों के साथ साक्षात करना पड़ेगा, और उन जमेलों को समझते, समझते अपने बीतर, एक alignment, alignment, this is alignment, स्थापित करने की चेष्टा करनी होगी, और वो उपासना के द्वार समभ, when you sit down for a while with yourself every day, not for brain chatting, not for mere utterances, not for that, just to observe the way you respond to situations, people and subjects, why do you respond in a particular way, एक प्रकार का आचरन, व्यवहार, प्रतिक्रिया, आप विशेश प्रकार के विशेओं को, व्यक्तियों को, परिस्तितियों को क्यों देते हैं, ये प्रशन पूछना, और इनी के समधान को हम कहेंगे उपासना, जो इससे समझ विक्सित होगी, उपासना, उसी क जो अनावश्यक है, उसका संशोधन करते हुए एक समरस्ता, एक समंजस्य, एक एलाइनमेंट बिठाई जाती है, और फिर तदर्णूप, मनुष्य अपने जीवन के लक्ष के प्रति अग्रसर होता है, तब कहा जा सकता है, आत्मा एव आत्मनहा जिता है, क्योंकि वहाँ फिर अवसाद का कोई स्थान नहीं है, निराशा का, हतोत्साहित होने का, उर्जा विहेन होने का कोई स्थान नहीं है, वो ही अपना वास्तिक उद्धार है, और वो ही मुनुष्य अपना वास्तिक बंदू है, और जो व्यक्ति अपने भीतर के इस समरस्ता को नहीं बिठा पाता वोही व्यक्ति अपने प्रती शत्रु का व्यभार करता है अपने प्रती शत्रुता बरतना और कुछ नहीं अपने जीवन के उद्श पर काम ना करते हुए समय का व्यतीत हो जाना आए वे अवसर का हाथ से चले जाना इससे बड़ी और को शत्रुता अपने प्रती आप नहीं बरतते हैं इसलिए इस लोग के मर्म को केवल इंद्रिय विजय तक सिमित कर लेना मैं समझता हूँ कि आज के काल के अनुरूप जो बुद्धी विक्सित हो चुकी है उसे समझा पाना न्यायोचित नहीं होगा उसे जीवन के उद्धिश के प्रती जागरुक करते हूए अधिक सुगमता के साथ अधिक विस्तार के साथ समझा जा सकता है कि अपने प्रती विजय का तात्परे हैं अपने होने के उद्धिश की पूर्ती में आगे निरंतर प्रगती प्राप्त करना अपने इच्छा शक्ति ग्यान शक्ति क्रिया शक्ति को एलाइन करना आत्म वलोकन उपासना के द्वारा अपने भीतर अनावशक का संचोधन परिमारजन परिशकार करते हुए आगे की और विक्सित होना और ये वो भाव है जो श्री मद भग वद गीता के इस शलोक से प्राप्त होता है और जब तक मुनुष्य की इच्छा शक्ति ग्यान शक्ति क्रिया शक्ति अब ये मैं अनुभव से बोल रहा हूँ जब तक मुनुष्य के भीतर इच्छा शक्ति ग्यान शक्ति क्रिया शक्ति एक दिशा में नहीं आगे बढ़ेगी तब तक आख मूदने के बाद एक सेकंड के लिए भी आपको विचार शुन्य अनुभव नहीं प्राप्त हो सकता ना भूलें छटा ध्याय ध्यान योग का है योगा ओफ मेडिटेशन अर्थात अपने भीतर बैठ करके विचारों के इस जंजावात को कुछ देर ठहराना विचारों के जंजावात तब तक नहीं ठहरते जब तक भीतर एक अलाइनमेंट अपनी इच्छा समझ और क्रियाओं के भीतर नहीं बैठती जब तक इनमें अपवाद रहेंगे इनमें विवाद रहेंगे तब तक आँख बुंद करके आप वर्शों भी बैठे रहें कोई परणाम निकलने वाला नहीं है खाली हाद बैठे थे खाली हाद उठेंगे मालाएं घूम सकती हैं पाठ की पुस्ति हो जाती है अपवाद पूरी तरह नहीं जाते जंजावाद पूरी तरह समाप नहीं होते पर हाँ कुछ relaxation मिलती है अगर कोई व्यक्ती साथ सेकंड के लिए बैठा है तो वो पंदरा सेकंड कह सकता है कि पंदरा सेकंड मैंने महसूस किया everything was just quiet बाकि 45 सेकंड तो जमिला चलता रहा पर दिरे दिरे विक्सित करेगा तो 30 सेकंड 60 सेकंड इसी प्रकार प्रगती है पर इसके अभाव में नहीं काल ही न ध्यापक हम ध्यान लगाने कि योगता को पातरता को प्राप्त करें बेसिक प्राइम एलिजिबिलिटी प्री रिक्विजिट उसके लिए अब विस्तार देना शुरू कर दिया है और जब तक ये नहीं जीता जाएगा आँख मूंदने से बात बनने वारी नहीं है कनेक्टिविटी विल नौट हैपन और अनलेस वी कनेक्ट चोटे अस्थित्तु से बड़े अस्थित्तु को प्राप्त योगस्तर को प्राप्त कर पाना असंबभ है आज की इस कक्षा में इस लुक के साथ केवल इतना ही इसे एक बार पुने सुनिएगा ताकि हम फिर से एक बार जाने कि इंद्रियों पर विजे प्राप्त करना परमवश्चक है पर केवल इंद्रियों पर विजे प्राप्त करने से ही जीवन के उद्श्य की पूरती क्या हो जाएगी अगर नहीं तो और क्या क्या करना है और कैसे करना है ये रास्ता हम अपनाना आरंब करें तब तक के लिए ओम शांती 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 ओम